ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं करक राशी वालू आज की इस वीडियो में हम बात करनेवाले हैं एक अक्टूबर से 31 अक्टूबर यानि की अक्टूबर 2022 के महिने के आपकी राशी के महाराशी फल के बारे में की अक्टूबर 2022 के महिने का समय आपके लिए किस प्रकार रहने वाला है साथ eating ग्रहनक सत्रों के एसाब से अक्टूबर 2022 के महीने में आपको किनकिन चीजों से फायदा होगा किनकिन चीजों से आपको साफधान रहना होगा आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनिस और वेपार कैसा रहेगा आपका स्वास्थ कैसा रहेगा, साथ साथ अक्टूबर 2022 के महीने में आपको धनकी हानी होगी या धनका लाब इस विसाय पर हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं अक्टूबर 2022 के महीने का शटीक रासिफल इस वीडियो के माध्धम से हम आपको देने वाले हैं और साथ शाथ इस वीडियो के अंत में हम आपको कुछ महत्पपोन उपाई भी बताएंगे जिससे कि आप अपने इन दिनों को और भी अच्छा और बहतर बना सकें वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें तो कि इस वीडियो से आपका ही फायदा होने वाल हो सके चले दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपके लिए एक अक्टूबर से 31 अक्टूबर यानिकी अक्टूबर 2022 के महिने का यह महत्पपोन समय दोस्तों इस समय आप भावनात्मक रूप से सशक्त रहेंगे ग्यानवर्दक तथा रोचक कारों में समय व्यातीत होगा परिवार के साथ धर्मिक इस्थल पर भी जाने का प्रोग्राम बनेगा आप अपने व्यक्तित्व में शकारात्मक रूप से परिवर्तन भी महसूस करेंगे जमीन जायजाद और निवेस जैसी गतिविदियो में वेस्तता बनी रहेगी उत्तम समाचार की भी प्राप्ती हो दोस्तो इस समय आप अपने आपको मानसिक रूप से मजबूत महसूस करेंगे आपका अपने व्यक्तित्व को निखारने के प्रती विसेश ध्यान रहेगा किसी महत्पपून व्यक्ति से मिलने के बाद लाबदायक योजनाय भी बनेंगी शसुराल पक्ष से संबंद और भ अधिक मजबूत होंगे दोस्तो यह समय किसी महत्पपून काम में सफलता मिलने से उत्सा और भी अधिक बढ़ेगा जिससे आप अपनी थकान भी भूल जाएंगे किसी प्रकार की प्रतीस प्रदा के छित्र में सफलता प्राप्त करने की उत्तम संभाव नहे हैं जा दोस्त आ रही कोई चिंता समाप्ध होगी जिससे मानसिक सांती रहेगी आर्थिक मामलों में भी धोस और महत्पपून निर्ने भी इस समय सफल होंगे दोस्तों साथ यह समय कोई सपना साकार होने से मानसिक रूप से सुकून रहेगा समय बहुती महत्पपून है इसका भरपूर श चित रहेगा जिहां दोस्तो साती सात यह समय अचानक से कोई मुसीबत में समस्या खड़ी हो सकती है परंतु समझ बूज और सावधानी से आप इससे उभर भी जाएंगे नकारात्मक प्रवर्ती के लोगों के साथ संपर्क में रहना आपके लिए मान हानी का कारण बन सकता है शाफधान रहें दोस्तो यह समय सब कुछ ठीक होने के बाबजूद भी मन में कुछ नकारात्मक विचार आ सकते हैं कुछ समय प्रकरती के साथ वे मेडिटेशन में समय व्यतित करना आपको सुकून देगा युवा वर्ग को अपने केरियर से सम्मंदित कार्रे में अधिक ध्यान देने की आवशक था हैं साती सात धन सम्मंदित मामलों में भी किसी तरह का भी कोई समझोता आप ना करें दोस्तो यह समय वाहन या घर की मरमत सम्मंदित कार्रों में अथ्यदिक वे होने से बजट भी आपका बिगर सकता हैं अपने दिस्तिदारों के साथ सम्मंद बहतर बनाकर रखने में आपको मेहनत करने की आवशक था हैं दोस्तो यह समय केरियर और व्यक्तिगत कार्रों में अपने एहम को आड़े ना आने दे अन्यथा बनता हुआ काम बिगर जाएगा बहुत ही जल्दबाजी वे उत्तेजना की वज़े से किसी के साथ संबंदों म भी खटास आ सकती है इसलिए आप अपनी वानी में मधूरता बनाए रखें दोस्तो साथ साथ इस समय आप अपने विरोधियों की गतिविद्यों को नजर अंदाज ना करें छोटी सी भी बात पर ही किसी से कहा सुनी वे बोल चाल हो सकती है इसलिए अपने स्वेभाब को सह अबित रखना आवशक है बच्चों की परिशानियों के निवारान के लिए कुछ समय उनके साथ भी व्यतीत करना जरूरी है परन्तु काम की अधिकता रहेगी मेहनत के अपेक्षप पलणाम कम प्राप्त होंगे दोस्तो यह समय विद्धार्ती सोचने समझने में बहुत अ परिवारिक वातावरन खुसन मा रहेगा परिवार के साथ मनुरंजन तथा आमोद प्रमोद में भी समय व्यतीत होगा परिवारिक माहौल सौंधर्य पूंड रहेगा प्रेम के मामलों में आप भाग्य साली रहेंगे परिवार के साथ सुक्स विदा संबंदी चीजों की स् दोस्तों साथी साथ यह समय जीवन साती के साथ कुछ तक्रार की इस्तिती उत्पन हो सकती है परन्तु शहज तरीके सबंद वूडते मजबूत हो सकते हैं दोस्तों कुल मिलाकर पती पतनी के आपसे संबंद मदूर रहेंगे घर का माहूल भी अनुसासित तथा मर्यादित रहेगा दोस्तों बात करें केरियर व्यवसाई की तो यह समय करेचित्र में ज़्यादा ध्यान देने की आपको आवश्यक्ता है करमचारियों की वज़े से कुछ मानसिक तनाव रहेगा नौकरी में आपसी मतबेद वे गलत फहमिया इस समय उत्पन हो सकती है परन्तु यह भी निश्चित है कि आप अपने बलबूते पर इस्तितियों को समाल भी लेंगे जिससे आपको बहुती खुसी महसूस होगी दोस्तो साथी साथ यह समय वेवसाइक करती विदियों में वरत्ती होगी कोई महत्पपूर डील भी इस समय लग सकती है मारकेटिंग, संबंदी, कार्रों में नुकसान होने की भी संभावना है बहतर होगा कि इन सब को इस तक इती ही रखे नुकरी पेशा लोगों की अधिकारी वर्ग से मित्रता लाब प्रहद रहेगी दोस्तो यह समय कारेच्छित्र में किसी प्रकार का इस्थान या कारेप्रनाली में परिवर्तन करने की आवशकता है आलस को अपने उपर आप हावी होने ना दें आफिस तथा व्यवसाइक दोनों जगह टीम वर्क के साथ काम करने से इस समय बहतर सफलता आपको प्राप्थ होगी दोस्तो साथी साथ किसी महत्पपून व्यक्ति से मुलाकात आपके व्यवसाइय में सहिक साबित होगी अगर किसी ने काम की सुरुवात करना चा रहे हैं तो यह समय आपके लिए सुभ है परंतु अभी आय सामाने ही रहेगी वरिष्ट अधिकारी भी आपके काम से प्रसन रहेंगे व्यवसाइक गतिविदियां सुचारू रूप से चलती रहेंगी आपको अपनी महनत के अनुरूप उचित फल भी प्राप्त होंगे सरकारी सेवारत व्यक्तियों का भी अपने अधिनिस्त करमचारियों पर दब दबा बना रहेगा दोस्तो यह समय कारूबारी अपने व्यवसाइपर विशेश रूप से ध्यान केंधरित रखें उनके लिए इस समय लाबधायक ग्रह की इस्तिती बनी हुई है मनोरंजन तथा सौंदर्य प्रशाधन संबंदित व्यवसाइपर विशेश रूप से तरक्की में रहेंगे नौकरी में आपको कोई महत्पपूर्ण पद की प्राप्ती होगी जिससे आपको काफे खुसी का अनबब होगा दोस्तो बात करें आपके स्वास्त की तो स्वास्त आपका ठीक रहेगा कफ प्रकर्ती के लोग बदलते मौसम से अपने आपका बचाब करकर रखें मौसमी बीमारियां जैसे खासी जुखाम आदी परिसान कर सकती हैं आरुवेदिक चीजों का अधिक से अधिक शेवन करें दोस्तो साथी साथ पेट से सम्मंदित किसी प्रकार की दिक्कत हो सकती है अपने खानपान को सहीं पित रखें आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छा रहेगा जैदोस्तो बात कर लेते हैं इन दिनों आपके लिए विशेश उपाई क्या रहेगा जैदोस्तो आप शप्रथम उपाई तो यह करें कि आप प्रतेक गुरुवार के दिन यानि भगवान विश्नुजी के दिन यह दिन भगवान विश्नुजी को समर्पित है प्रतेक गुरुवार के दिन आप पीली वस्तों का दान करें विशे सलाब होगा वस्त रो सकते हैं पीले फल हो सकते हैं बलग किसी ने किसी रूप में आप पीली वस्तू का दान करें, ब्रस्पतिवार के दिन विशे सलाब होगा आपको, और साथ साथ आप क्या करें, आप प्रतेक गुरुवार को यानि ब्रस्पतिवार के दिन आपको केले के पेड़ में जल जरूर अर्पित करना है, जल किस पर डाल कर आपको केले के पेड़ की जड़ में अर्पित कर देना है समस्त मनुकामना मांगते हुए भगवान विश्णू जी आपकी समस्त मनुकामना पूर्ण करेंगे जीवन से जो भी दुखतर संकट है वे दूर होंगे और शाती साथ आप क्या करें आप किसी भी दिन सप्ता के बंडार परे रहेंगे किसी माद्यम से धन नहीं दुखता रुकने लगेगा किसी कारण से कोई कारण नहीं हो रहे ते विगन बादाएं आ जाती हैं वे भी विगन बादाएं दूर होंगी समस्त कार्रे आपके बनने लगेंगे और जितना संबभ हो सके आप जरुत को कुछ न कुछ दान करें उनकी मदद करें किसी भी रूप में हो वस्त्र देकर अन धन देकर जिसी भी रूप में हो जरुत मन्दों को आप कुछ न कुछ जरूर करें श्रद्ध सामर्द के नुशार विशे सलाब होता है जा दोस्तो इस वीडियो में आपको अक्टूबर 2022 का समकूर रासीपल बताया वीडियो को लाइक करें ज्यादा शेयर करें चैनल सस्क्राइब करें धन्यवाद